लोग मुझसे सदीव कहते हैं काना अब तुम बड़े हो गए हो अभी भी बच्छों के बीच में रहे कर तुम शरारते करते हो क्यों तुम बड़े हो बड़ों की भाती रहो अधिकांच लोग यह नहीं समझ पाता है सोचते हैं कि भगवान है भगवान की भाती गंभीर क्यों नहीं रहते हैं अब कैसे समझाओं मैं सबको मेरे भगवान होने के पीछे का यह सबसे बड़ा रहस्य यह बच्चे ही तो है यह मेरी शक्ति कहां से आती है हर समस्या का हल निकानने की शक्ति इनी बच्चों से तो आती है जीवन जीने की शक्ति इस समसार को प्रेम सिखाने की शक्ति इनी बच्चों से आती है किसे निराश व्यक्ति के मन को बहला या कैसे जा कैसे उसे प्रसंद किया जा और ये बड़ी बात इने कोई नीर खीर नियाय ग्यात नहीं, कोई भेदभाव ग्यात नहीं ये भली बाती जानते हैं, कि इसे अकेले अंजान व्यक्ति को अपने दल का सदिश से कैसे बनाया जाए, कैसे उसे अपना बना दिया जाए और ये बड़ी बात है, इन बच्चों से बहुत कुछ सीखा जा सकता है इसलिए आप भी कभी जीवन में गंभीर होने का प्रयास मत कीजेगा यदि ऐसा क्या है, ये संसार आपको बड़ा ही निरस लगने लगेगा आप भी बच्चों की भातें भोले बन कर रहिए इस जीवन का आनन्द उठाई, लाब और हानी से परे होकर संबन्दों को देगे व्यान को बगारने के स्थान को प्रेम से संबन्दों को निभाना सीगे आप स्वयम समझ जाएं, ये संसार कितना संद है लाओे, लाओे